हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Grow Stroke mutual fund UPI account आप किस तरीके से बना सकते हैं, इस एप्लीकेशन में आप अकाउंट किस तरीके से बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट प्रोसेस जानने वाले हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपको इस चैनल पर हमेशा मिलती रहेंगी। ठीक है, तो चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं और आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड भी करा दूंगा, ताकि आप कोई दूसरी एप्लीकेशन भी डाउनलोड ना कर ले, तो आप वहां से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, कंटिन्यू विथ गूगल। ठीक है, तो अपनी ईमेल से यहाँ पर आपको वेरीफाई कर लेना है। तो चलिए मैं अपनी ईमेल से यहाँ पर वेरीफाई कर लेता हूँ। जो भी आपके फ़ोन के अंदर मेल है आप उसी से ही यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हैं। तो मैंने अपनी यहाँ पर अपनी मेल से यहाँ पर वेरीफाई कर लिया है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। ये बोलेगा कि आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद आप जैसे ही सेंड OTP पर सिंपली क्लिक करेंगे वो OTP आपका यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। अगर आपका नंबर उसी मोबाइल में है तब ठीक है, और नहीं है तो आपको अपने दूसरे मोबाइल में अगर आपका वो नंबर है तो वहां से आपको OTP ले लेना है, आपको यहां पर एंटर कर देना है। उसके बाद में आपसे ये बोल रहा है कि आप अपना पैन कार्ड यहां पर नंबर डालें। ठीक है, तो चलिए मैं अपना यहां पर पैन कार्ड नंबर डाल देता हूं। जैसे ही आप अपना यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डाल देते हैं तो ये ऑटोमेटिक वेरीफाई कर लेगा। उसके बाद में आप इस पेज पर आ जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कंफर्म पैन कार्ड डिटेल्स, क्या आपका पैन कार्ड यही है और इसी नेम से है तो आपको यहाँ पर यस पर सिंपली क्लिक कर देना है, नहीं है तो आपको not edit pan card, ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मेरा यहाँ पर बिल्कुल सही है, तो चलिए मैं यहाँ पर यस कंफर्म पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपको यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपको 1 रुपए यहाँ पर पे करना हो, यानी कि ऐड करना होगा। ठीक है, तभी आप अपना अकाउंट यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। इसी के साथ में जो पहले था वो ये था कि आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड करना पड़ता था, बैंक अकाउंट की सारी डिटेल्स यहाँ पर ऐड करनी पड़ती थी, तब आपको वहाँ पर 1 रुपए की पेमेंट करनी पड़ती थी अकाउंट ओपनिंग के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर यह है कि उसमें थोड़ा सा काफ़ी देर लग जाती थी और उसमें अपना जो बैंक है वो भी सर्च करते थे, पर अब ऐसा यहाँ पर नहीं है। आप जो भी अपने मोबाइल में वॉलेट चलाते हैं उसी के ही माध्यम से आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर गूगल पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल जाता है सेंड 1 टू वेरीफाई बैंक। ठीक है, यानी कि 1 रुपये आपसे लेगा ये बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के लिए। ठीक है, यानी कि आपको इसके अंदर ऐड करना होगा। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर सेंड पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में अपना यहाँ पर बैंक अकाउंट सिलेक्ट करेंगे।
उसके बाद में पे पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे, अपना यूपीआई पिन यहाँ पर एंटर करेंगे। क्लिक करने के बाद जो हमारा पेमेंट है वो यहाँ पर हो चुका है और हमारी बैंक की तरफ से यहाँ पर मैसेज भी आ चुका है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बैंक वेरीफाई सक्सेस, ठीक है, यानी कि जो आपका बैंक अकाउंट है वो यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। इसी के साथ में आपको एक बात यहाँ पर और भी जान लेना चाहिए, अगर आप जिस, यानी कि ऐसा नहीं है कि आप अपना अकाउंट इस बैंक से वेरीफाई कर रहे हैं और आप किसी दूसरे बैंक अकाउंट से इसमें पैसे ऐड कर सकते हैं, ऐसा भी बिल्कुल आप नहीं कर सकते हैं। इसी के साथ में आप इसी से ही आप पेमेंट करेंगे और इसी में ही जो भी आपका लेन देन होगा वो इसी बैंक अकाउंट से होगा, ठीक है। यानी कि आपके पैसे आएंगे तब भी आपको इसी बैंक अकाउंट का यूज करना पड़ेगा और आप इसमें पैसे ऐड करेंगे तब भी आपको इसी बैंक अकाउंट का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। वो बात अलग है कि अगर आप दो खाते चलाते हैं तो एक वॉलेट से आप दूसरे वॉलेट में पैसे ट्रांसफर कर लें, उसके बाद में आप इसमें कर दें, ठीक है। तो इस तरीके से तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो जो आपका बैंक अकाउंट है वो यहाँ पर सक्सेस यानी कि वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद में हम यहाँ से बैक करेंगे, बैक करने के बाद में कंटिन्यू स्टेप, ठीक है। उसके बाद में आपसे ये पूछ रहा है कि आप यहाँ पर क्या करते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय हूँ, मेरी यहाँ पर कोई भी जॉब वगैरह नहीं है, मैं खुद से ही काम करता हूँ, तो मैं यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर केवाईसी के लिए अपनी मदर नेम यहाँ पर एंटर कर देना है और आपको यहाँ पर फादर नेम एंटर कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। प्रोसीड पे सिंपली क्लिक कर दिया है यहाँ। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आ जाएगा। फिर आपसे पूछा जाएगा कि आपकी यहाँ पर एनुअल इनकम कितनी है, यानी कि आपकी मंथली इनकम कितनी है, 1 लाख है या फिर 1 लाख से 5 लाख तक है या फिर 5 लाख से 10 लाख तक है। जितनी भी आपकी बीच में यहाँ पर इनकम आती है वो आप यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ से 1 से 5 लाख सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आप सिंगल हैं या फिर मैरिड हैं वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा और ये आपसे पूछा जाएगा कि आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट का यानी कि कितना एक्सपीरियंस है, ठीक है, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे कि 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर या फिर 4 ईयर या फिर 5 ईयर, ठीक है। तो वो चीज़ आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर 3 ईयर सिलेक्ट कर लेता हूँ। जो आपका डिजिटल लॉकर है वहाँ से, यानी कि ये एक गवर्नमेंट की एप्लीकेशन है और आप यहाँ से कोई भी डॉक्यूमेंट यानी कि डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ आपको यहाँ पर वेरीफाई करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर वेरीफाई कर देता हूँ। प्रोसीड फॉर केवाईसी, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस को आपको एक्सेप्ट करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर आधार पर सिंपली क्लिक कर देना है। आधार पर सिंपली क्लिक करेंगे, फिर आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर आपसे बोला जा रहा है एंटर आधार नंबर, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको कैप्चा कोड मिल जाता है, तो इस कैप्चा कोड को भी आपको यहाँ पर फिल कर देना है इस बॉक्स में, ठीक है। तो चलिए हम इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में जो भी आपका आधार से मोबाइल नंबर ऐड है उस पर वन टाइम पासवर्ड यानी कि OTP जाएगा, वो OTP आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं। उसके बाद में आपसे ये पूछा जा रहा है डिजिटल लॉकर सिक्योरिटी पिन आपका क्या है, ठीक है, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। कंटिन्यू पर हम सिंपली क्लिक करते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर अलाउ कर देते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सक्सेस लिखा हुआ आ गया है। जो भी आपके डॉक्यूमेंट है यानी कि आपकी यहाँ पर डिजिटल डॉक्यूमेंट जो KYC है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद में आपको लोकेशन परमिशंस को यहाँ पर ऑन कर देना है। तो चलिए हम यहाँ से ओके कर देते हैं। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा, अपना एक यहाँ पर फोटो लेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना ही खुद का कैमरा ओपन करता हूँ, जो कि आपको यहाँ पर ओपन कैमरे का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर ओपन करते हैं, परमिशंस को अलाउ कर देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे, जो आपका फोटो है वो यहाँ पर आ जाएगा। और इसके बाद में आपको यहाँ पर गुड पर सिंपली क्लिक कर देना है। और आप अगर आपको फोटो गलत आ जाता है तो आप ट्राई अगेन पर सिंपली क्लिक करके भी आप इसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरा सही है तो मैं यहाँ से इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं प्रोसीड टू सिग्नेचर, आपको यहाँ पर सिग्नेचर करने होंगे, ठीक है। अब वो सिग्नेचर किस तरीके से करेंगे वो भी आप यहीं पर ही कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर प्रोसीड टू सिग्नेचर पर सिंपली क्लिक करता हूँ। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से बॉक्स आ जाएगा और आप यहाँ पर सिग्नेचर कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पर पेन का भी सहारा ले सकते हैं या फिर आप उंगली से ही यहाँ पर कर सकते हैं, जिस तरीके से आप करते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर कर देता हूँ। यहाँ पर सबमिट पर सिंपली क्लिक कर देना है। मैंने इसे ब्लर कर दिया है, ठीक है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, add nominee for your investment, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। मेरी सलाह है आप यहाँ पर नॉमिनी को जरूर ऐड करें, ठीक है। अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल रहा है do it later, ठीक है। तो इस पर आप क्लिक कर कर और आप आगे बढ़ सकते हैं। पर मेरी राय है कि आप यहाँ पर नॉमिनी को जरूर ऐड करें, ठीक है। तो नॉमिनी ऐड करने के लिए ऐड नॉमिनी पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, इस तरीके से आ जाएगा। तो आप यहाँ पर नॉमिनी का नेम डालेंगे और नॉमिनी आपकी कौन लगती है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, जैसे कि फादर्स, मदर्स या फिर आपकी वाइफ या फिर सिस्टर या फिर ब्रदर, ठीक है। तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में आप उसकी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और आप यहाँ पर नॉमिनी आइडेंटिटी प्रूफ, ठीक है, यहाँ पर अगर आप एंटर करना चाहें तो कुछ कर सकते हैं, वरना यहाँ पर ऑप्शनल है तो आप इसमें कुछ भी ऐड मत कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में फिनिश नॉमिनी ऐड ऑन, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे। तो चलिए मैं अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद में मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप सिंपली क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, प्रोसीड टू आधार, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे आप सिंपली क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना होगा। इसी के साथ में आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर से वेरीफाई भी करना होगा, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर दोनों टर्म कंडीशंस को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेते हैं। उसके बाद में हम प्रोसीड पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपकी जो सारी डिटेल्स है वो यहाँ पर आ जाएगी। एक बार आप अपनी डिटेल्स को यहाँ पर चेक कर सकते हैं, यानी कि रीड कर सकते हैं, और आपकी जो डिटेल है वो बिल्कुल सही है तो आपको यहाँ पर साइन इन, इस पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर साइन इन पर सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पर आपको साथ कोई भी फ्रॉड नहीं होने वाला है, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको यहाँ पर पैन कार्ड और आपकी डिटेल जैसे कि पर्सनल जानकारी है जो कि आपके एड्रेस वगैरह वो तो आपको देना ही होगी, ठीक है। तो जैसे कि आधार कार्ड, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाता है, तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टिक कर देता हूँ। यहाँ पर आपको आधार आईडी एंटर कर देना है। यहाँ पर बोला जाता है जो वर्चुअल आईडी होती है वो, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। उसके बाद में हम सेंड OTP पर सिंपली क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद में OTP आपका यहाँ पर चला जाएगा। तो चलिए हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और हम यहाँ पर एंटर कर देंगे, ठीक है। और मैं यहाँ पर वेरीफाई OTP इस पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। अगर आपका OTP नहीं जाता है तो रिसेंड OTP पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे, दोबारा आप यहाँ पर OTP मंगवा सकते हैं, ठीक है। तो मेरा यहाँ पर OTP है वो वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पर डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। और उसके बाद में आधार साइन, ठीक है, इस पर आप सिंपली दोबारा यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो आपका आधार है वो अब यहाँ पर वेरीफाई हो रहा है, ठीक है। कंग्रेचुलेसन प्रेम शंकर, ठीक है, यानी कि जो मेरा अकाउंट है वो यहाँ पर बन चुका है। इसी के साथ में यहाँ पर ये बता रहा है कि 48 से 72 घंटे के बाद आपका जो अकाउंट है आप इसमें पैसे ऐड कर पाएंगे और आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट यानी कि म्यूचुअल फंड में पैसा यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको 48 से 72 घंटे तक अभी तक आपको यहाँ पर इंतजार करना होगा, ठीक है, तभी आप यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर ये बोला जा रहा है ऐड मनी टू इन्वेस्ट, ठीक है, तो आप यहाँ से पैसे को ऐड भी कर सकते हैं, ठीक है। पर जब हमारा अकाउंट यहाँ पर यानी कि पूरी तरीके से बन जाएगा और यानी कि जब चालू हो जाएगा तब मैं आपको इसमें पैसे ऐड करना बताऊंगा, किस तरीके से आपको कौन सी स्कीम पर आपको पैसे लगाना है ताकि जो आपका पैसा है वो डूबे ना और आप ज़्यादा पैसे कमा पाएँ, ठीक है, कम पैसे से। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ऐड मनी टू इन्वेस्ट, ठीक है, तो आप यहाँ से सिंपली क्लिक कर सकते हैं और आप यहाँ पर पैसे को इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल तो आज की इस वीडियो में हमने जाना कि किस तरीके से हमें यहाँ पर अकाउंट ओपन करना था। मैं आपको यहाँ पर कट कर देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कट कर दिया है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर इस एप्लीकेशन के ऊपर आपको एक पासवर्ड सेट करना है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में डायरेक्ट आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर बोला जाएगा सेट ग्रो पिन, ठीक है, तो यानी कि आप अपना एक पिन यहाँ पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना एक एम पिन जिसे बोलते हैं वो हमें यहाँ पर सेट करना है 4 अंकों का, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर फटाफट सेट कर लेते हैं। जैसे आप सेट करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP जाएगा, वो OTP यहाँ पर ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा अगर आपका नंबर उसी फोन में है तब, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर कंफर्म पर सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको यहाँ पर दोबारा डालने का ऑप्शन नहीं मिलता है, तो आप एक ही बार डाल सकते हैं, उसी से ही आपका एमपिन बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर बहुत सारी कंपनीज मिल जाएंगी जो कि आप इनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर आपको सही कंपनी कौन सी है वो मैं आपको अगली वीडियोस में बताऊंगा, ताकि जो मेरा अकाउंट है वो यहाँ पर पूरी तरीके से तब तक शुरू भी हो जाएगा।
2 से 3 दिन बाद, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अगली वीडियोस में हम सीखेंगे कि आखिर कौन सी स्कीम पर हमें पैसा लगाना चाहिए, ठीक है। स्कीम तो इसमें बहुत सारी हैं, तो सही स्कीम कौन सी है वो मैं आपको अगली वीडियोस में बताऊंगा ही। इसी के साथ में आप उस पर पैसे किस तरीके से लगा सकते हैं और आप अपने पैसे पर यानी कि interest rate, high interest rate किस तरीके से ले सकते हैं और छोटी छोटी अमाउंट को आप बड़ी अमाउंट में किस तरीके से बदल सकते हैं, मैं आपको अगली वीडियोस में ये सारा कुछ बता दूंगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो इसकी मैं नेक्स्ट वीडियो आपको बहुत जल्द दे दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।